नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चीर परीजित दोस्तों बस्थित हूँं दोस्तों आप सभी के लिए कुछ एक महत्वपून जानकारियों को ले करके जियां दोस्तों, आज हम सभी बात करेंगे अंकुरित चने को खाने के फायदे लेकिन सबसे पहले ये जानना जरूरी है दोस्तों कि चने को हम अंकुरित कैसे करें इसके लिए आपको क्या करना होगा कि चना ले आप उसे रात में भिंगो दें सुबह उसे निकालें उसे भिंगो दें उसके बात करना क्या है आपको कि उसे आप सबसे पहले किसी भी सूती वस्तर में लपेट करके रख दें उस पर पानी का छिड़काओ कर दें वो आपको अगले 24 आउर्स के अंदर अंकुरित मिलेंगे इनको खाने के फायदों के बारे में आज हम सभी बात करेंगे दोस्तों जो लोग अपनी सेहत से प्यार करते हैं उनकी दिन्चरिया में वियायाम के अलावा सुबह सुबह ली जाने वाली वह अंकुरित अनाज है जिसे अगर नियमित रूप से लिया जाए तो आपको ढेरो सारे फायदे होंगे दोस्तों इन्ही अंकुरित अनाज में से एक है चना आईए इसके लावों के बारे में हम सभी जानते हैं काले चने का प्रियोग किसी भी रूप में किया जा सकता है क्योंकि यह सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद होते हैं यही नहीं अंकुरित चने खाने पर आप इसके पोशक तत्वों का दुगना लाव उठा सकते हैं दोस्तों नमबर टू फायवर से भरपूर काले चने को यदि आप नियमित रूप से भिंगो कर खाते हैं पेट या कबज से संबंधे सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं ध्यान रहे इसका प्रयोग छिलकों के साथ ही करें छिलके निकाल कर नहीं करना है इसका प्रयोग आपको नमबर थर्ड यदि आप सुस्त हैं या आपको बहुत ज्यादा थकान होती है तो आप काले चने का सेवन कर सकते हैं जिस तरह चने खाने से घोड़ा सरपट दोडने लगता है उसी तरह यदि आप इसका नियमित सेवन करते हैं तो यह आपके पूरे दिन को उर्जावान बनाए रखेगा शहरी भाग दोड़ भरी जिन्दगी में आज बलड शूगर या डाइबिटीज आम हो चुकी है इसलिए जो लोग इस समस्या से पीडित हैं उन्हें काले चने खाना चाहिए कारगर उपायक के रूप में काला चना रक्त में शूगर की मातरा को नियन तरित करता है और शरीर में गलुकोज की अतरिक्त मातरा को भी कम करने में मदद करता है यदि आप इसे सुबह सुबह खाली पेट खाते हैं तो यह और भी ज़्यादा फायदे मंद हो सकता है नमबर फाइब काली चनी का नियमित सेवन शरीर में आईरन की कमी नहीं होने देती है और इसमें मौजूद फासफोरस और आईरन नई रखत कोशिकाओं को बनाने में सहायक होते हैं और हिमोगलोबीन के स्तर को भी बढ़ाते हैं जिससे एनिमिया जैसे बिमारी से बचा जा सकता है यदि आप इसका सिवन गुड के साथ करते हैं तो यह और भी अच्छा है बार बार पेशाब आना या यूरीन संबंधि रोगों के लिए काला चना एक दवा के रूप में काम करता है इसे न किवल अंकूरित कर बल की भून कर खाने से भी पेशाब संबंधित समस्याएं दूर होती हैं दोस्तों नमबर सेविन आपने अधितर लोगों को रात को चीनी मिट्टी के बरतन में भींगोए गए चनों को खाते हुए देखा होगा इसके पीछे की वज़़ शारीरी कमजोरी को दूर करना होता है आप इसका प्रियोग दूद के साथ भी कर सकते हैं इतना ही नहीं यदि भींगे हुए चने के पानी में शहद मिलाकर पिया जाये तो पुरुशत्व में बृद्ध ही होती है दोस्तों नमबर एट मानसिक तनाव एवं उनमाद से गुजर रहे लोगों के लिए चना बेहद ही फायदिमंद है यह रात को चने के दाल को भींगो कर सुबह पीस कर चिनी वपानी मिलाकर पीने से मानसिक तनाव संबंधित समस्याएं धूर होती हैं दोस्तों नमबर नाइन भींगे हुए चने को दूद के साथ पीस कर इसमें शहद और हल्दी मिलाकर यदि आप नियुमित रूप से चेहरे पर लगाते हैं तो चेहरा दिनों दिन और निखरेगा दोस्तों नमबर टेन पीलिया के रोगियों को अंकुरित चने का सेवन करना चाहिए इससे बहुत ही लाप मिलता है दोस्तों नमबर इलेवन यह हड्डियों को मजबूती प्रधान करता है इसके साथ ही यह कई रोगों को दूर करने में भी सहायक है नमबर टेन अंकुरित अनाज की मदद से पेट में उपस्थित विशाक्त पदार्थों को बाहर निकाल सकते हैं आप निंद खराब करके रात को बार बार उठकर पेशाब करने के लिए जाना एक समस्या है जो कई लोगों के साथ है इसके लिए आप अंकुरित चना आपको जल्द ही फायदा मिलेगा दोस्तों नमबर थर्टिन सुबह सवेरे खाली पेट अंकुरित चना का सिवन करना काफी लाप प्रद होता है इससे शरीर तंदुरूस्त रहता है और बिमारियां नजदीक भी नहीं आ पाती हैं दोस्तों नमबर फोर्टिन शरीर में प्रोटिन के मातरा बढ़ाने के लिए अंकुरित चने को साबूत या पीस कर चीनी और पानी के साथ लीजे आपको बहुत ही फायदा मिलेगा साथ ही मांस पेश्यां भी मजबूत होती हैं दोस्तों नमबर फिफ्टिन सुबह सुबह अंकुरित चने का सेवन करना बहुत ही फायदे मंद रहता है अधिकतर लोग इसका सेवन सुबह उठने के साथ ही करते हैं इसते नकेवल शरीर को उरजा मिलती है बलकि बिमारियां भी दूर नहीं फट बलकि बिमारियां भी नजदीक नह सहारा ले रहे हैं भूख लगने पर वह फास्ट फूड या जंक फूड की बजाए इसी तरह के सलादों का सहारा ले रहे हैं यह सलाद नकेवल पोशक ततों से भरपूर होते हैं बलकि इनका स्वाद भी आपको इन्हें खाने के लिए ललचाता है अंकुरित चने की सलाद एक रेसीपी भी है जिसे आज का लोग बड़े हैं चाव से खाते हैं इसलिए यदि आप भी अपने सेहत को लेकर गंभीर हैं तो अंकुरित चने की सलाद को अपने डाइट में शामिल करें और स्वस्त रहें तो ये था आप सभी के लिए आज का हमारा वियो दोस्तों अग